नोईडा में एक बार फिर से बड़ी लापरवाही भरती गई एक निर्बाणा धीन मकान की शत्रिंग गिरने से चार मजदूर खायल हो गई घटनन नोईडा के सेक्टर 36 की है जहां ये बड़ा हादसा हो गया मेकान के शटरिंग गिरने से चार मजदूर घायल हो गये जिसके बाद आसपास के इलाकों में संसनी मच गई आनन फानन में घायल मजदूरों को नजदी के अस्पतार में भरती कराया गया वहीं एक मजदूर को गंभीर चोटाने की वज़ा से दिल्ली रेफर कर दिया गया है फिल्हाल मजदूरों के साथ हुए इस हादसे की शिकायत अब तक कोतवाली में नहीं की गई है फुलिस का कहना है कि शिकायत के बाद ही आगी की कारवाई की जाएगी दरसल नौईडा के सेक्टर 36 में रतन नाम के व्यक्ति ने कुछ दिन पहले मकान करीदा था और मकान में निर्माण का काम करवाया जा रहा था निर्माण का कार चार मजदूर संजीत सिंग, सिराज, सुवरत हलदार और अभिनंदन कर रहे थे अचानक मकान के शटरिंग गिरने से चारों मजदूर उसमें दबकर घाल हो गए मजदूरों की चीक पकार सुनकर आजपास के लोग मौके पर जमा हो गए जिसके बाद घटना की सूचना पुलिस को दी गए घटना के एक वेडियो भी सोचल मेडिया पर वायरिल हो रहा है वो इस मामने के जाज कर रही है और इस बात का पता लगा जा रहा है कि लापर वाहिये किसके तरफ से बरती गई अयोध्या में करंट लगने से पांच बंदरों की दर्दराक मौत हो गई घटना अयोध्या कोदवाली क्षेतर के जलवान पुरा इलाके की है घटना के बाद विद्धुत निगम के खिलाफ लोगों में अक्रोश है अयोध्या रेल्वेस्टेशन मार्क से सटे कॉलिनी जलवान पुरा में सुबह पांच बंदर करंट की चपेट में आ गए जिससे उनकी दर्दनाक मौत होगी कंटीले तार की बाउंडरी में करंट उतरने से ये हाथसा हुआ है स्थानिय लोगों का कहना है कि बिजले विभाग की लापरवाही की चलते तार में बिजली का करंट उतरा लोगों का आरोप है कि तार को सही से मिंटेन नहीं किया गया जिसके करंट कंटीले तार में करंट आ जाता है इसकी चपेट में इंसान भी आ सकते हैं दरसल श्रीराम अस्पताल से रेल्वे स्टेशन मार्कवर श्रधालूओं की भी बड़ी संख्या रहती है भीर भार वाले इस इलाके में करंट फैलने से कभी भी बड़ा हाथसा हो सकता है ऐसे में सूचना के बाद मौके प्रस्थानिय पुलिस और वन निगम के कर्मचारी भी पहुंचे पुलिस मामले की जांच कर रही है आखिर कंटीले तार में करंट कैसे फैली साथी बिजले विभाग की तरफ से अब उन जगों की पहचान की जारी है जहां कंटीले तार लगाए गए है जहां ऐसी घटना की संभावना है बिजले विभाग की तरफ से अधिकारियों को निर्देश दिये गए है